मित्रो, हिंदू धर्म सास्त्रों में समय को बहुत ही सक्ति साली बताया गया है सत्योग में यह बात स्री किष्ण जी ने नारा जी को बताई थी कि अच्छा समय आने से पहले मिलते हैं मनुस को सुप संकेत तो अब हम जान लेते हैं कौन से हुआ सुप संकेत तो वीडियो में आगे बढ़ने से पहले जो लोग हमारे चैनल पर नाय आये हैं वो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करें वीडियो को लाइक करें और ज्यादा से ज्यादा अपने फ्रेंड्स के साथ सेयर करें ऐसे ही रोजाना नए नए भक्ति माय धार्मिक भजान वीडियो देखने एवं सुनने के लिए सुब असुब संकेत तोटके ग्यान की बातें जानने के लिए मित्रो आप लोगों की जानकारी के लिए बता दूमें बिल्ली, कुत्ता और कौवा ये तीन ऐसे पसुपक्ची हैं जिनको स्वयम भगवान, देथ, दाना और आत्माय नजर आती हैं ये इस पष्ट रूप से उन सब को देख सकते हैं आज मैं आपको बताऊंगा अगर आपके घर के अंदर बार बार बिल्ली दस तक देती है या आती है तो क्या संके दर्सा रही है, आपके जीवन में क्या घटत होने बाला है, बिल्ली आपको बताना चाहे रही है अगर दोस्तों आपके घर से बिल्ली कुछ सामान चोरी करके ले जा रही है, तो समझ लेना आपकी जिन्दगी खुसी से भर जाएगी, क्योंकि वो आपके घर का दुख दरिद हर कर ले जाती है मैंने आपको बताया था उनको भूत पिसाच प्रेत नजर आते हैं, अगर आपके घर के अंदर आके बिल्ली रोती है, तो ये आपके लिए बहुत ही बुरी खबर है बहुत ही दुख की बात है, क्योंकि आपके परवार में कुछ हानी होने वाली है, उसको आपके घर में कुछ ऐसी चीजें नजर आ रही है, जो आपके लिए बहुत ही हानी कारख है अगर बिल्ली आपके घर में कुछ मास का टुकड़ा या कुछ मरी हुई चीजें छोड़ कर जाती है तो समझ लेना की वो दूसरे के घर का दुख दरिद आपके घर में छोड़ कर चली गई है इस सबसे बचने के लिए पांस सुमवार भगवान सिब जी को बिलपत चड़ाना चाहिए अगर बिल्ली आपको पावन त्योभारों जैसे दीपाबली, महालच्मी, दसेरा पर अगर बिल्ली आपको नजर आती है तो ये बहुत ही सुब संकेत हैं यानि आपके घर में मालच्मी आ गई है तो यही थे दोस्तों बिल्ली से जुड़े कुछ संकेत ऐसे ही संकेत चानने के लिए हमारे चैनल को सस्क्राइब कर ले मक्तू